दोस्तों, त्योहारों के मौसम में बहुत सारे लोग अपने घर में प्याज लहसुन बनाना पसंद नहीं करते हैं। खासकर पितृपक्ष हो, नवरात्र हो, दीपावली हो, तो इस समय में लोग जो है प्याज लहसुन बिल्कुल भी बहुत सारे लोग हैं जो नहीं खाते हैं। तो चलिए आज हम बनाते हैं ड्राई भिंडी और शिमला मिर्च की सब्ज़ी, जिसमें मैंने कोई भी प्याज लहसुन वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं किया है, लेकिन इसका स्वाद जो है वो लाजवाब है। इसे आप रोटी, पराठे, पूरी किसी के भी साथ खा सकते हैं दोस्तों। बहुत ही टेस्टी बनकर ये सब्ज़ी तैयार होती है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम जो है भिंडी ले ली है। भिंडी को मैंने अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद मैं इसे एक साफ़ कपड़े से पोंछ लूँगी अच्छे से। नवरात्रि के समय काफ़ी लोग जो हैं पहले दिन और अष्टमी या सप्तमी के दिन व्रत रखते हैं और बाकी दिन जो है नॉर्मल खाना ही खाते हैं, लेकिन उसमें प्याज लहसुन जो है इनका वर्जित होता है। तो ऐसे समय पर आप ये सब्ज़ी जो है बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारी भिंडी को अच्छे से पोंछ लिया है और इसके आगे और पीछे दोनों पार्ट को मैं कट करके हटा लूँगी। और भिंडी को जो है मैं दो पार्ट में ही डिवाइड कर रही हूँ और लंबी भिंडी मैंने यहाँ पे कट करी है। बीच में से हल्का सा चीरा मैंने लगा दिया है ताकि मसाले और नमक जो है अच्छे से इसके अंदर चले जाएँ। तो आप चाहें तो भिंडी के साइज़ को थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है एक शिमला मिर्च और इसे भी जिस साइज़ में मैंने भिंडी को काटा है उसी साइज़ में मैं शिमला मिर्च भी काट लूँगी। तो यहाँ पर पहले मैं इसे लंबा लंबा काट लेती हूँ, उसके बाद मैं इसे बीच में से कट करके छोटा कर लूँगी। और इस तरीके से हम अपनी सारी जो शिमला मिर्च है उसे कट कर लेंगे। तो आमतौर पर लोग ज़्यादातर जो है भिंडी के साथ प्याज या फिर आलू मिलाकर ही बनाते हैं, लेकिन आप भिंडी के साथ शिमला मिर्च बनाकर देखिए, इसका जो स्वाद है ना, दोनों का स्वाद मिलकर इसके स्वाद को जो है ड्राई भिंडी के स्वाद को इन्हेंस कर देते हैं। बहुत ही टेस्टी बन करके ये तैयार होता है दोस्तों। तो यहाँ पर मेरी सब्जियाँ कट गई हैं और मैंने ऑयल डाला कढ़ाई में और उसमें मैंने थोड़ा सा चीनी डाल दिया। तो चीनी मैंने क्यों डाला मैं आपको आगे बताती हूँ। और उसके साथ ही जैसे ही चीनी मेल्ट हुआ मैंने इसमें डाल दिए अपनी भिंडी। और भिंडी को पहले हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से ताकि उसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। यहाँ पर हमारी गैस की फ्लेम मीडियम टू लो है दोस्तों और धीरे धीरे करके हमारी भिंडी जो है अच्छे से फ्राई हो रही है। तो ये देखिए हमारी भिंडी जो है अच्छे से फ्राई हो चुकी है। मैं आपको एक भिंडी निकाल कर दिखाती हूँ। तो इसी तरीके से हमें इसे फ्राई कर लेना है। अब चलिए हम इसे निकाल लेते हैं। दूसरी प्लेट पर मैंने इस पे इसे जो है निकाल लिया है और निकालने के बाद इसी सूखी कढ़ाई में, मतलब इसमें मैंने कोई और ऑयल बिल्कुल भी नहीं डाला है। जो हमारे पास शिमला मिर्च है तो उसे मैंने धो लिया है और धोने के बाद जो है इसे भी मैं हल्का सा फ्राई कर लूँगी। तो शिमला मिर्च को हमें बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है दोस्तों, हल्का सा बस हम दो चार बार चलाएंगे और उसके बाद निकाल लेंगे, क्योंकि बाद में ये जो है पक ही जाएगा। और वैसे भी शिमला मिर्च अगर थोड़ा कच्चा भी रहे तो खाने में ये टेस्टी ही लगता है, तो इसलिए हमें इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ।
और निकाल कर मैं उसी प्लेट में रखती हूँ जिसमें मैंने भिंडी रखा है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन टमाटर। इन तीनों टमाटरों को हमें बारीक बारीक जो है कट कर लेना है, क्योंकि हम इसमें प्याज लहसुन बिल्कुल भी नहीं डाल रहे दोस्तों तो हमें इसमें टमाटर की मात्रा जो है थोड़ी अधिक डालनी है। तो टमाटर हमारे यहाँ कट हो चुके हैं और कढ़ाई में मैंने दोबारा फिर से जो है वन टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। अब ऑयल हमारा जैसे ही गर्म होता है, मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा जीरा और वन पिंच हींग। अब इन दोनों को मैं पहले चला लूँगी अच्छे से। जैसे ही जीरा हमारा जो है चटकने लगे, मैं डाल दूँगी इसमें टमाटर। टमाटर डालकर हम इसे थोड़ी देर चलाएँगे और उसके बाद यहाँ पर ये देखिए मैंने अदरक को जो है कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके भी डाल सकते हैं और उसके साथ ही मैंने हरी मिर्च को भी यहाँ पर कट कर लिया है और इन दोनों को इसमें डाल दिया है। डालने के बाद हम सूखे मसाले इसमें डाल देंगे। हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। अब इन सारी चीज़ों को डालकर हम अच्छे से चलाएँगे इसे और ढककर हम थोड़ी देर पकाएँगे ताकि टमाटर जो है पहले हमारा अच्छे से गल जाए। तो बहुत ही सिंपल तरीके से बनने वाली ये सब्ज़ी है दोस्तों। इसमें अदरक और हरी मिर्च जो हमने कद्दूकस करके डाला है ना, इससे इसका स्वाद जो है बहुत ही बढ़िया आता है। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि मैं जब भिंडी फ्राई कर रही थी तब मैंने उसमें चीनी क्यों डाला था। मैंने चीनी इसलिए डाला था दोस्तों ताकि भिंडी का जो कलर है ना वो एज it is ही रहे, भिंडी और शिमला मिर्च दोनों का ही। तो आप जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं, भिंडी फ्राई होने के बाद भी आपको लग रही होगी जैसे कि कच्ची भिंडी होती है ना, बिल्कुल वैसे ही। लेकिन ये फ्राइड भिंडी है और फ्राइड शिमला मिर्च भी है। और यहाँ पर हमारे मसाले जो है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं भिंडी और शिमला मिर्च दोनों को मैंने इसमें डाल दिया है और एक बार चलाकर थोड़ा सा पानी डाल दिया है और पानी डालकर मैं इसे थोड़ी देर अच्छे से और पकने दूँगी ताकि जो मसाले हैं वो भिंडी और शिमला मिर्च दोनों में ही अच्छे से जो है लिपट जाएँ। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि कोई भी सब्ज़ी जब आपको फ्राई करनी हो ना तो आप उसे एक चुटकी चीनी डालकर फ्राई करें ताकि उसका जो कलर है वो एकदम वैसा ही रहे जैसा कि कच्चे में वो नज़र आता है। तो यहाँ पर मैंने जितना पानी डाला था दोस्तों वो पूरा सूख चुका है और भिंडी जो है हमारी बहुत अच्छे से पक चुकी है, भिंडी भी और शिमला मिर्च भी। लेकिन देखिए दोनों का जो कलर है वो कितना प्यारा लग रहा है। तो बहुत ही अच्छे से हमारी भिंडी जो है फ्राई हो चुकी है। अब ये खाने के लिए रेडी है। तो आप इसके साथ पराठे बनाइए, पूरी बनाइए या फिर रोटी बनाइए, आप इसे जैसे एंजॉय करना चाहते हैं वैसे करिए। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Take care and bye bye.